नमस्कार, मैं चंदन उपाध्याय आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Psychology Wale Guru Ji में। आज की क्लास में हम यूपी पीजीटी 2022 के सिलेबस के अनुसार जिस महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करने वाले हैं वह है मनोवैज्ञानिक परीक्षण के प्रकार। आज की क्लास में हम मनोवैज्ञानिक परीक्षण के प्रकार क्या होते हैं इसके संबंध में हम चर्चा करेंगे, इसलिए आप लोग क्लास को पूरा देखिएगा। और इस टॉपिक से संबंधित आपको नोट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप उसे डाउनलोड करके अपने नोट्स को मेंटेन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और समझते हैं कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण के प्रकार कितने होते हैं। मनोवैज्ञानिक परीक्षण के जितने भी प्रकार हो सकते हैं सभी को हम, हमने इस क्लास में क-, अपने, अपनी इस क्लास में लिया है और उसको हम देखेंगे, एक एक करके उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए मनोवैज्ञानिक परीक्षण किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? प्रशासन के आधार पर, यानी कि प्रशासन के आधार पर मनोवैज्ञानिक परीक्षण दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है व्यक्तिगत परीक्षण और दूसरा होता है समूह परीक्षण। ठीक है, पहला होता है व्यक्तिगत परीक्षण, दूसरा होता है समूह परीक्षण। व्यक्तिगत परीक्षण किसे कहते हैं? देखिए, व्यक्तिगत परीक्षण वह परीक्षण होता है जिसमें हम जो अपना परीक्षण है वो एक समय पे एक ही व्यक्ति पर उसका उपयोग हम कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें एक व्यक्ति पर एक ही समय में हम अपने परीक्षण को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो है स्कूल मनोवैज्ञानिक होते हैं और परामर्शदाता जो होते हैं वह छोटे-छोटे बच्चों की जो समस्याएं होती है उनको सुलझाने के लिए इस परीक्षण का उपयोग किया जाता है। और इस परीक्षण का आ, सबसे अच्छा उदाहरण है को द्वारा निर्मित ब्लॉक डिजाइन बुद्धि परीक्षण सबसे अच्छा उदाहरण है। दूसरा है समूह परीक्षण। जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है कि समूह परीक्षण ऐसे परीक्षण को किए को कहा जाता है जिसमें हम एक ही समय में एक से अधिक व्यक्तियों या समूहों पे इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। और समूह परीक्षण में कई प्रकार के परीक्षण बनाए गए हैं, जैसे army alpha army beta. Army alpha army beta जो है सैनिक सैनिकों जो सैनिक भर्ती होते हैं उनके जो है मानसिक योग्यता के ज्ञात करने के लिए आर्मी अल्फा आर्मी बीटा बनाया गया है। और सबसे फेमस मोहन चंद्र जोशी द्वारा निर्मित मानसिक बुद्धि परीक्षण भी समूह परीक्षण का उदाहरण है। जलोटा द्वारा निर्मित मानसिक बुद्धि परीक्षण यह भी क्या है, समूह परीक्षण का उदाहरण है। तो ये बात हुआ प्रशासन के आधार पर दो प्रकार के होते हैं मनोवैज्ञानिक परीक्षण, पहला व्यक्तिगत परीक्षण, दूसरा समूह परीक्षण। अब दूसरा जो वर्गीकरण है वो प्राप्तांक लेखन की कसौटी के आधार पर, या इसी को हम कहते हैं फलांकन के आधार पर। इसके आधार पर दो प्रकार के मनोवैज्ञानिक परीक्षण बताए गए हैं। सबसे पहला है वस्तुनिष्ठ परीक्षण जिसको ऑब्जेक्टिव टेस्ट कहते हैं, दूसरा है आत्मनिष्ठ परीक्षण जिसको सब्जेक्टिव टेस्ट कहते हैं। अब हम बात करते हैं वस्तुनिष्ठ परीक्षण। वस्तुनिष्ठ परीक्षण क्या होता है? वस्तुनिष्ठ परीक्षण वैसे परीक्षण को कहा जाता है जिसमें फलांकन की जो विधि होती है, फलांकन का जो तरीका होता है वो स्पष्ट होता है। इसमें जो परीक्षक होते हैं क्या है, वो सभी एक ही निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। इसमें प्रश्न जो होते हैं और प्रश्नों की पे फलांकन की प्रक्रिया जो होती है वो स्पष्ट होती है और इसमें जो सभी परीक्षक है वो एक ही निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। वस्तुनिष्ठ परीक्षण का एग्जाम्पल की बात करें तो बहुविकल्पी एकांश जो होते हैं वो वस्तुनिष्ठ परीक्षण के हैं एग्जाम्पल। सही गलत एकांश, मिलान एकांश इत्यादि प्रकार के ये सभी जो परीक्षण बनाए गए हैं या एकांश है वो क्या है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण का एग्जाम्पल है। और वस्तुनिष्ठ परीक्षण द्वारा जो परिणाम आता है वो हमेशा विश्वसनीय और वैध होता है। और आत्मनिष्ठ परीक्षण जिसको सब्जेक्टिव टेस्ट कहते हैं, इसे आ, क्या कहा इसको आ, क्या कहा जाता है? देखिए, आत्मनिष्ठ परीक्षण वह परीक्षण होता है जिसमें जिसमें एक परीक्षणकर्ता का मेन उद्देश्य ये होता है कि जो जिसमें वो परीक्षण कर रहा है उस उसे उस विषय के बारे में कितनी जानकारी है उसको डिटेल में जानना, तो इसको हम क्या कहते हैं, आत्मनिष्ठ परीक्षण कहते हैं। जैसे निबंधात्मक जो परीक्षण होते हैं वो आत्मनिष्ठ परीक्षण के अच्छे एग्जाम्पल होते हैं। तो ये बात हुआ प्राप्तांक लेखन की कसौटी के आधार पर दो प्रकार के परीक्षण होते हैं, वस्तुनिष्ठ परीक्षण और आत्मनिष्ठ परीक्षण। अब हम बात करते हैं माध्यम के आधार पर कितने प्रकार के परीक्षण होते हैं। देखिए, माध्यम के आधार पर भी तीन प्रकार के परीक्षण होते हैं। पेपर पेंसिल परीक्षण या इसको हम शाब्दिक परीक्षण भी कहते हैं, दूसरा है अशाब्दिक परीक्षण, तीसरा है निष्पादन परीक्षण या क्रियात्मक परीक्षण। देखिए, पेपर पेंसिल परीक्षण या शाब्दिक परीक्षण क्या होता है? शाब्दिक परीक्षण या पेपर पेंसिल परीक्षण वह परीक्षण होता है जिसमें जो परीक्षणकर्ता होता है वो कुछ प्रश्नों को तैयार करता है और जो जिस पे वो प्रयोग करता है वो उस प्रश्नों को देखकर उसका उत्तर क्या है लिखता है, तो इसलिए इसे पेपर पेंसिल प्रयोग कहा जाता है। पेपर पेंसिल प्रयोग का सबसे अच्छा उदाहरण जलोटा का समान मानसिक क्षमता परीक्षण और मेहता का सामूहिक बुद्धि परीक्षण है। और अशाब्दिक परीक्षण क्या है? अशाब्दिक परीक्षण वह परीक्षण है जिसमें शब्दों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया जाता है, इसमें केवल जो है कि चित्रों का इस्तेमाल किया जाता है, विभिन्न प्रकार की डिजाइनों का इस्तेमाल किया जाता है, ज्यामितीय आकृतियों का निर्माण किया जाता है, रेखाओं, बिंदुओं का निर्माण किया जाता है तथा निर्जीव एवं सजीव वस्तुओं की तस्वीरों का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और इसमें शब्द के रूप में केवल निर्देश जो होते हैं वही शाब्दिक होते हैं, बल, बल और जो भी होते हैं वो अशाब्दिक होते हैं। इसका प्रयोग जो है अनपढ़ों के लिए और बालकों के लिए और विदेशियों के लिए किया जाता है। निष्पादन परीक्षण क्या होता है? निष्पादन परीक्षण या क्रियात्मक परीक्षण उस परीक्षण को कहा कहा जाता है जिसमें हम किसी भी व्यक्ति के क्या है किसी वस्तु या घटना के बारे में उसको कितना ज्ञान है या किसी कार्य को वो किस प्रकार से अच्छे से कर पा रहा है, इसको हम निष्पादन परीक्षण के श्रेणी में हम डालेंगे। ठीक है, निष्पादन परीक्षण का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है चित्र परीक्षण, भाटिया की निष्पादन परीक्षण माला। अब चौथा जो क्राइटेरिया है उद्देश्य की कसौटी के आधार पर अगर हम बात करते हैं तो चार प्रकार के परीक्षण बताए गए हैं। पहला बुद्धि परीक्षण, दूसरा अभिक्षमता परीक्षण, तीसरा व्यक्तित्व परीक्षण और चौथा उपलब्धि परीक्षण। बुद्धि परीक्षण वह परीक्षण होता है जिसमें किसी भी व्यक्ति के और बालक के बुद्धि को मापना इसका प्रमुख उद्देश्य होता है। और इस बुद्धि परीक्षण के लिए तमाम तरह के परीक्षणों का निर्माण किया गया है। जैसे जलोटा का सामान्य बुद्धि परीक्षण है, मेहता का सामूहिक बुद्धि परीक्षण है, ये क्या है, बुद्धि परीक्षण में आएगा। अभिक्षमता परीक्षण या एप्टीट्यूड टेस्ट, इसको ये क्या, ये किस प्रकार का टेस्ट है? यह अभिक्षमता परीक्षण उस प्रकार के परीक्षण को कहा जाता है जब विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में किसी व्यक्ति की क्या क्षमता है इसके बारे में हम हमको पता करना होता है, तो इसे हम अभिक्षमता परीक्षण कहते हैं। व्यक्तित्व परीक्षण क्या है? व्यक्तित्व परीक्षण वह परीक्षण होता है जब व्यक्ति के व्यक्तित्व से संबंधित विभिन्न पक्षों जैसे उसकी रुचि, मूल्य, समायोजन स्तर इत्यादि का हमको पता लगाना होता है तो हम व्यक्तित्व परीक्षण का यूज करते हैं। चौथा है उपलब्धि परीक्षण। उपलब्धि परीक्षण वह परीक्षण है जब किसी व्यक्ति के विशेष क्षेत्रों में उसकी क्या उपलब्धि है इस, इसके बारे में हमको पता करना होता है तो हम वहाँ पे उपलब्धि परीक्षण का यूज करते हैं। अब अगला क्राइटेरिया है मानकीकरण की कसौटी के आधार पर। मानकीकरण की कसौटी के आधार पर दो प्रकार के परीक्षण होते हैं। पहला शिक्षक निर्मित परीक्षण, दूसरा मानकीकृत परीक्षण। शिक्षक निर्मित परीक्षण क्या है? शिक्षक निर्मित परीक्षण वह परीक्षण होता है जहाँ पे एक शिक्षक आ, कुछ प्रश्नों को निर्माण करता है या एक ऐसे परीक्षण का निर्माण करता है जो अप, जिससे अपने विद्यार्थियों का वो आकलन कर सके, इसको हम शिक्षक निर्मित परीक्षण कहते हैं। और इसमें शिक्षक क्या है, शिक्षक का अधिक जो है एक्सपर्ट होना भी ज़रूरी नहीं है, बस वो कुछ क्राइटेरिया के आधार पर कुछ ऐसे परीक्षणों का निर्माण करता है या ऐसे टेस्ट का निर्माण करता है जिससे वो अपने विद्यार्थियों का मूल्यांकन या आकलन करता है। वही मान्यकृत परीक्षण की बात करें तो मान्यकृत परीक्षण वह परीक्षण होता है जो जो शोध में जो नियम निष्कर्ष किसी परीक्षण को बनाने के लिए बताए गए हैं उसके आधार पे रख के शिक्षकों विशेषज्ञों की सहायता से एक ऐसा प्रारूप तैयार किया जाता है जो सभी लोगों पे समान रूप से लागू करके उनका परीक्षण कर सके, तो इसको हम क्या कहते हैं, मान्यकृत परीक्षण कहते हैं। अगला क्राइटेरिया है अनुक्रिया देने के समय सीमा की कसौटी के आधार पर। इसके आधार पर दो प्रकार के हैं, गति परीक्षण है, शक्ति परीक्षण है, speed test और power test. गति परीक्षण का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि कोई व्यक्ति किस काम को कितने समय में करता है या कितने गति में करता है, इसको हम गति परीक्षण कहते हैं। जैसे कि शिक्षक जैसे कि जो सैनिकों की भर्ती होती है उसमें दौड़ की एक सीमा होती है, तो उसे क्या है, गति परीक्षण में हम उसको हम लागू कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में गति सीमा के संबंधित जो है परीक्षण के माध्यम से उनका गति परीक्षण का जांच किया जाता है। और शक्ति परीक्षण क्या होता है, power test ये होता है कि कि जो अभ्यर्थी होते हैं उनके सामने कोई ऐसी समस्या प्रस्तुत की जाती है जिनका उनको समाधान होता है। इसमें वो अपनी पेशी क्रियाओं का प्रयोग करते हैं, पेशी क्रियाओं का प्रयोग करके वो जो है उस समस्या का हल हल करते हैं। जैसे कोई अधूरा चित्र है उसको पूरा करने के लिए दिया जाए, या कोई और जो है अनसुलझा अनसुलझा पहलू है तो उसको हल करने के लिए। मेन इसमें क्या है, उसके उनके शक्ति उनके शक्ति या उनकी कैपेसिटी, उनकी क्षमता किस सीमा में है, इस बात का जांच इसमें किया जाता है, शक्ति परीक्षण में किया जाता है। तो आज की क्लास में हमने बात किया कि मनोवैज्ञानिक परीक्षण के प्रकार क्या हैं। मनोवैज्ञानिक परीक्षण के प्रकार विभिन्न क्राइटेरिया के हिसाब से अलग-अलग हैं, इसके बारे में हमने चर्चा किया। अगले क्लास में हम इससे संबंधित किसी और टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।